This is Shivangi, welcome to SHIVclasses. आज हम इस वीडियो में जून 2018 का आपका प्रोबेबिलिटी का जो क्वेश्चन आया उसे सॉल्व करेंगे। अगर आप IGNOU से मास्टर्स कर रहे हैं इकोनॉमिक में तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। मेरे चैनल पर आपको सभी सब्जेक्ट की वीडियोस मिल जाएंगी, सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहां से क्लिक करके देख सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले क्वेश्चन को समझते हैं कि क्वेश्चन क्या कह रहा है। Assume that on an average one telephone number out of 15 is busy. उन्होंने क्वेश्चन में क्या बोला है कि हम एक एवरेज, मतलब उन्होंने एक एवरेज ली कि हर 15 फ़ोन में से जो एक फ़ोन है वो क्या है, बिजी है। ठीक है। Find the probability that if 6 telephone numbers are selected randomly. ठीक है, अब इस 15 में से, 15 टेलीफोन में से कितने सेलेक्ट किए, किए गए हैं randomly, 6 telephone number select किए गए हैं। ठीक है, तो हमें इस 6 में से ये बताना है कि किसकी प्रोबेबिलिटी निकालनी है कि 3 से ज़्यादा नंबर बिजी ना हो। ठीक है, और सेकंड पार्ट में बताना है एटलीस्ट 3 आर बिजी, मतलब कम से कम 3 बिजी हो और ज़्यादा से ज़्यादा कितने बिजी हो सकते हैं, 4, 5 और 6, मतलब तीसरा नंबर बिजी है, चौथा नंबर बिजी है, पांचवा और छठा। ठीक है, समझ में आया। अब हम इसमें निकालेंगे प्रोबेबिलिटी किसकी, पहले फर्स्ट पार्ट की मैं आपको बताऊंगी कैसे निकालनी है और सेकंड पार्ट आपको खुद करना है और आंसर कमेंट करके आपको ज़रूर बताना है। ठीक है, चलिए देखते हैं कि कैसे सॉल्व होगा ये हमारा क्वेश्चन। देखिए हमें क्या दे रखा था कि हर 15 फ़ोन में से, फ़ोन नंबर में से क्या है, एक नंबर बिजी है, तो प्रोबेबिलिटी ऑफ सक्सेस क्या हो गई 1/15, कि भाई 15 में से एक नंबर क्या है, 15 है, तो भाई फेलियर की क्या हो गई कि भाई एक भी नंबर नहीं बिजी होगा, तो वो क्या हो गई 1, 1 माइनस 15। ठीक है, तो 1/15, ये एलसीएम लेना आपको आता है, सॉल्व करके कितना आ गया 14/15। इतना समझ में आया। अब फर्स्ट पार्ट में हमें क्या दे रखा है कि हमें किसकी प्रोबेबिलिटी निकालनी है कि 3 से ज़्यादा बिजी ना हो, तो इसका मतलब क्या है कि जो x है वो क्या होना चाहिए, इक्वल टू 3 या फिर लेस देन 3। तो प्रोबेबिलिटी यहाँ 0 की भी निकलेगी, ज़रूरी नहीं है। उसने बोला कि 3 से ज़्यादा बिजी नहीं होने चाहिए, तो इसका मतलब क्या है कि ऐसा भी हो सकता है कि तीन, तीनों ही बिजी ना हो, तो 0 की प्रोबेबिलिटी भी निकलेगी यहाँ, 1 की भी, 2 की भी और 3 की भी। ठीक है, अब इसको कैसे निकालेंगे, आ, हम इसको सबको अलग-अलग निकालेंगे, सबकी प्रोबेबिलिटी, और फिर लास्ट में सबको ऐड कर देंगे। क्यों, उससे कैलकुलेशन में प्रॉब्लम नहीं होगी आपको। ठीक है, क्योंकि कैलकुलेशन बहुत ज़्यादा है इसके अंदर, तो इसलिए हम सेपरेटली सबको सॉल्व करेंगे। देखो मैंने भी सेपरेटली सॉल्व करा था आपको, ताकि आपको ईजिली समझ में आ जाए। अब मैंने आपको बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन का फॉर्मूला बताया था, क्या होता है भाई, एन सी आर, ठीक है, ये एक्स भी लिख सकते हो, एन सी एक्स पी की वैल्यू, पी की पावर एक्स इंटू क्यू की पावर एन माइनस एक्स। ठीक है, ये आपका फॉर्मूला होता है, ठीक है। अब इसको एक्सपेंड कैसे करते हैं हम, ये आ गया आपका एन सी एक्स, ठीक है, क्यू की पावर ज़ीरो और क्यू की पावर आर, सॉरी पी की पावर ज़ीरो एंड क्यू की पावर सिक्स माइनस ज़ीरो, ठीक है, मतलब एन माइनस एक्स, ये हो गया आपका एक्स और ये क्या हो गया आपका एन सी एक्स, ठीक है, ये पी की पावर एक्स हो गई और ये क्यू की power n minus x. Clear हुआ? अब एन सी एक्स का मतलब क्या होता है कि मैंने आपको बताया था एन सी एक्स का मतलब क्या है, एन फैक्टोरियल अपॉन में x factorial n minus x factorial, ठीक है। तो भाई यहाँ एन की जगह क्या है सिक्स और एक्स की जगह क्या है ज़ीरो, तो six factorial zero factorial six minus zero factorial, ठीक है। जिसकी भी पावर ज़ीरो होती है, चाहे डिजिट कितनी ही बड़ी हो कितनी ही छोटी हो, उसका आंसर हमेशा वन होता है। ये आपको हमें ये पता होना चाहिए और ये आपको मोस्टली बच्चों को पता भी होगा, ठीक है। और सिक्स माइनस ज़ीरो कितना हो गया सिक्स, ठीक है। अब सिक्स फैक्टोरियल ज़ीरो का तो ज़ीरो रहेगा, फैक्टोरियल का मतलब क्या होता है कि हम इसको डिक्रीजिंग ऑर्डर में एक्सपेंड करते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे नीड नहीं पड़ेगी, ऊपर भी सिक्स फैक्टोरियल आ गया, सिक्स माइनस ज़ीरो कितना आ गया सिक्स, तो हमें एक्सपेंड करने की ज़रूरत ही नहीं है इसे, तो सिक्स से सिक्स कैंसिल आउट हो गया, तो हमारा क्या बच गया फोर्टीन बाई फिफ्टीन की पावर सिक्स। इसको ऐसे ही रहने देंगे, इसको अभी हमें सॉल्व नहीं करना है क्योंकि जब लास्ट में हम जब इन्हें ऐड करेंगे तो ये कॉमन आएगा इसमें, ठीक है, सब में फोर्टीन बाई फिफ्टीन आएगा, तो वो कॉमन लेके हम कैलकुलेशन को अपना ईजी बनाएंगे। तो इसको आपको ऐसे छोड़ देना है, कैलकुलेटर आपके पास होगा, ठीक है, उसका यूज़ करना है इस क्वेश्चन में। अब आ गया एक्स इक्वल टू वन, अब एक्स इक्वल टू वन आ गया, ठीक है, एक्स इक्वल टू वन आ गया, तो एक्स की जगह क्या आ गया वन, ठीक है, जहाँ जहाँ एक्स था वहाँ क्या आ गया वन। भाई ये सब तो सेम ही है, पी वही था, क्यू वही था, एन वही था, लेकिन एक्स हमारा चेंज हो गया है, ठीक है। तो six factorial one factorial six minus one ये एज इट इज़ आ गया, ठीक है, सिक्स माइनस वन था तो यहाँ कितना आ गया फाइव। अब सिक्स को सिर्फ हमने फाइव तक खोला, क्यों? क्योंकि नीचे कितना आ गया फाइव फैक्टोरियल आ गया था, आगे एक्सपेंड करने की जरूरत नहीं है, फाइव से फाइव कैंसिल आउट हो गया, ठीक है। फैक्टोरियल लगाना जरूरी है क्योंकि अभी इसे, इसे हम आगे एक्सपेंड नहीं करें क्योंकि वन तक पूरा एक्सपेंड करना होता है। अब यहाँ पे सिक्स था, ठीक है, यहाँ क्या था फिफ्टीन, तो टू थ्री से कट गया, थ्री टू ज़ा सिक्स और थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, ठीक है, ये एज इट इज़ रहेगा, अभी हमें इसको एक्सपेंड नहीं करना है, मैंने आपको बोला है, हम इसको लास्ट में करेंगे। यहाँ ये बच गया, क्लियर हुआ। अब आ गया हमारा एक्स क्या है हमारा टू है, तो अब हमने एक्स की जगह क्या रख दिया टू टू रख दिया, ठीक है, ये एक्सपेंड कर लिया, six C two six factorial आ गया ऊपर, ठीक है, फिर आता है आपका x two factorial six minus two कितना हो गया फोर, यहाँ मैंने डायरेक्ट लिख दिया है। अब इसको हम एक्सपेंड कर लेंगे, फिफ्टीन इंटू फिफ्टीन क्या होता है टू टू फाइव, वन का स्क्वायर वन ही होता है, इसको हम ऐसे ही रहने देंगे, सिक्स माइनस टू फोर, बस इतना लिख देना है। अब हम क्या करेंगे, इनको एक्सपेंड करा कहाँ तक फोर तक, क्यों? क्योंकि नीचे फोर आ रहा है तो फोर से फोर कैंसिल आउट हो गया, टू को हमने पूरा वन तक एक्सपेंड कर लिया क्योंकि ये कैंसिल आउट हो जाएगा कितने पे थ्री पे। इतना समझ में आया।
अब थ्री इंटू फाइव कितना हो गया? फिफ्टीन, ठीक है, टू टू फाइव, ये मल्टीप्लाई में हो गया भाई, ऊपर वन था तो फिफ्टीन आ गया, नीचे यहाँ खाली वन बच रहा है, one into two two five, two two five. अब ये कैंसिल हो गया फिफ्टीन से टू टू फाइव कितने पे? फिफ्टीन पे। ये एज इट इज़ रहेगा, इसको ऐसे ही छोड़ दिया। तो एक्स टू की प्रोबेबिलिटी ऑफ एक्स आ गई कितने पे? टू पे। अब थ्री पे एक्स की जगह हमने क्या क्या रख दिया? थ्री, ऐसे इसको खोल लिया, ठीक है। फिफ्टीन को थ्री बार हमने मल्टीप्लाई करा, कितना आ गया? Three three seven five. Fifteen की क्यूब हो गई, सिक्स माइनस थ्री कितना आ गया? थ्री, ठीक है। अब इसको एक्सपेंड कर लिया हमने सिक्स को कहाँ तक? थ्री तक कर लिया, क्योंकि नीचे दो थ्री हैं, एक थ्री को एक्सपेंड कर लेंगे और एक थ्री को ऐसे ही छोड़ देंगे, ठीक है। जो कैंसिल आउट करना था वो कर दिया। फाइव इंटू फोर कितना आ गया? ट्वेंटी, ठीक है। थ्री थ्री सेवन फाइव नीचे और देखो कुछ नहीं बच रहे हैं, मल्टीप्लाई में मल्टीप्लाई होके ये आ गया। अब ये कैंसिल आउट हो गया किससे? फाइव पे, फाइव फोर जा और five six hundred seventy five पे, तो ये आ गया यहाँ पे, ठीक है। ये थ्री की आ गई आपकी वैल्यू। अब देखो हमें लास्ट में सबको ऐड करना है, क्योंकि हमें सबकी प्रोबेबिलिटी बनानी थी। उसने बोला है कि तीन से ज़्यादा नहीं होने चाहिए, मतलब तीन हो सकते हैं और तीन से कम होने चाहिए। सबकी वैल्यू हमने क्या कर दी इसमें पुट, ज़ीरो की ये आई थी, वन की ये आई थी, टू की आई थी, थ्री की आई थी। अब देखो फोर्टीन बाई फिफ्टीन यहाँ भी आ रहा है, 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 ठीक है। सबसे कम पावर किसमें है? लास्ट वाले में थ्री, तो फोर यहाँ सिक्स है, फाइव है, फोर है, थ्री है, ठीक है। सबसे कम पावर कितनी है? थ्री, तो हमने वो कॉमन ले ली, ठीक है। थ्री यहाँ बाहर आ गया, यहाँ कितने थे? सिक्स, तो कितने बचे अंदर? थ्री, ठीक है। यहाँ कितने थे? फाइव, थ्री बाहर आ चुके हैं, कितने बचे? टू, भाई टू बाय फाइव ऐसे लिख दिया। अब यहाँ कितनी पावर थी? फोर, फोर में से थ्री बाहर आ चुकी है, तो कितनी बची? एक, तो four by fourteen by fifteen as it as it is आ गया। ये फोर्टीन फिफ्टीन कितना था यहाँ? थ्री था, तो थ्री बाहर आ गया, कुछ नहीं बचा, तो खाली four by six seventy five हमने लिख दिया है। अब सिंपल हमें कैलकुलेशन करनी है, कैलकुलेटर आपके पास होगा, जल्दी जल्दी कैलकुलेशन होगी। यहाँ फोर्टीन को थ्री बार एक्सपेंड करना है, फिफ्टीन को, ये आ गया सेम यहाँ पे ये फॉलो हो गया, ठीक है। ये आ गया आप two by five, fourteen into fourteen, one ninety six into two, ये पूरा मैंने एक साथ लिख दिया, ठीक है। फिफ्टीन का स्क्वायर होता है two two five into five, one one two five, fourteen into one fourteen, fifteen into fifteen two two five, ये आ गया एज इट इज़. अब हमें एलसीएम लेना है, तो इन सबका एलसीएम कितना आएगा? थ्री थ्री सेवन फाइव आएगा। एलसीएम लिया, नीचे वाले से क्या करते हैं हम डिनोमिनेटर से इसको डिवाइड करते हैं और जो आंसर आता है उसके ऊपर वाले से मल्टीप्लाई होती है। तो थ्री थ्री सेवन फाइव कितने पे आता है? वन पे आता है, वन की इंटू से एज इट इज़ आ गया, वन वन टू फाइव से डिवाइड करा थ्री थ्री सेवन फाइव को, ठीक है। तो देख लेना कितना आएगा, ये मैंने कैलकुलेशन करके रखे हैं। आपको क्या करना है, डिनोमिनेटर से डिवाइड करना है और न्यूमरेटर से जो आंसर आ जाएगा उसकी मल्टीप्लाई करनी है। तो ये सब आ गया आपका। देन आपको क्या करना है, प्लस कर देना है सिंपल, इन सबको प्लस करा, क्या आया फोर वन फाइव जीरो, ठीक है। अब सिंपल आपको मल्टीप्लाई कर देनी है, ठीक है, न्यूमरेटर की न्यूमरेटर, क्योंकि कैंसिल आउट हो सकता है वैसे ये, पर मैंने क्योंकि हमारे पास कैलकुलेटर है हम जल्दी जल्दी करेंगे, तो ये मल्टीप्लाई होके ये आ गया, ठीक है, दोनों तरफ।
न्यूमरेटर में भी और डिनोमिनेटर, और डिवाइड करके कितना आ रहा है? ज़ीरो पॉइंट नाइन नाइन, बहुत लंबी वैल्यू वाली थी, बस हम decimal up to two value लिखते हैं डेसिमल में, तो अप्रॉक्स लगा देना क्योंकि काफ़ी लंबा आंसर है, तो लगभग हो जाएगा कि ज़ीरो पॉइंट नाइन नाइन इसकी प्रोबेबिलिटी आई है, ठीक है। अब एक एक स्टेप को पहले समझना, ठीक है, और फिर खुद से उसको सॉल्व करना क्वेश्चन को बिना देखे, ठीक है। पहले वीडियो को देखना और फिर एक एक स्टेप को, चाहे आप क्या करना है कि पहले मैंने ज़ीरो की निकाली प्रोबेबिलिटी, उसको देखो फिर उसे सॉल्व करो, फिर वन को देखो उसको सॉल्व करो, टू को देखो फिर उसको, फिर थ्री को, देन फिर प्लस करने का काम खुद करना है क्योंकि वो आप कर सकते हो, वो ईजी है, ठीक है। अब आते हैं हम सेकंड पार्ट पे। अब देखो सेकंड पार्ट को निकालने के दो तरीके हैं, ठीक है। इसमें क्या दे रखा है, एटलीस्ट थ्री आर बिजी, कम से कम तीन बिजी हो, ज़्यादा से ज़्यादा कितने हो सकते हैं, फोर फाइव और सिक्स भी आएगा इसमें, ठीक है। एटलीस्ट वाले में क्या होता है, कम से कम वाला भी गिना जाता है और ज़्यादा से ज़्यादा वाला भी गिना जाता है, तो कम से कम तीन होनी चाहिए, तो तीन की, चार की, पाँच की और छः, ठीक है, इन चारों की निकलेगी, ठीक है। या तो आप ऐसे करो कि भाई थ्री की निकालो, फोर की निकालो, फाइव की निकालो और सिक्स की निकालो। दूसरा तरीका भाई जैसे मैंने आपकी ज़ीरो वन टू थ्री की निकाली, ऐसी इन सब की निकलेगी, ठीक है। एक्स की जगह आपको पी क्यू तो वही रहेंगे, ठीक है, एन आपका सिक्स ही है, बस एक्स आपका चेंज होता जाएगा और वैल्यूज़ आती जाएंगी और फिर देन आपको ऐड कर देना है। और दूसरा तरीका क्या है, उसने बोला है कि एक्स क्या होना चाहिए, कम तीन होना चाहिए, एटलीस्ट थ्री, मतलब एटलीस्ट का मतलब क्या है, तीन हो सकता है, तीन से ज़्यादा हो सकता है। लेकिन हम इसको दूसरे तरीके से करें, हम क्या करें, तीन से ज़्यादा की ना निकाल के तीन से कम की निकाल लें, ठीक है। हम क्या करेंगे, तीन से कम की निकाल लेंगे, उसमें किस किस का, ज़ीरो वन और टू, वो ऑलरेडी हम किस में निकाल चुके हैं, वन में निकाल चुके हैं फर्स्ट पार्ट में, उनकी वैल्यू बस आप यहाँ पुट कर देना और इसको क्या कर देना है आपको, वन में से माइनस। ये हमने नाइन्थ क्लास में जब हमने प्रोबेबिलिटी चैप्टर पढ़ा था उसमें हमने पढ़ा था कि भाई किसी का होना, किसी प्रोबेब इवेंट का होना या ना होना, ठीक है, वो किसके बराबर होता है, वन के बराबर होता है, ठीक है। ये हम पढ़ चुके हैं, तो वही चीज़ हमें यहाँ यूज़ करनी है। हमने क्या करा, उसने पूछा कि तीन से ज़्यादा, तीन या तीन से ज़्यादा, हमने क्या करा, तीन से कम की निकाल ली, ठीक है, तीन से कम की निकाल ली, तो हम वन में से उसको माइनस कर देंगे, तीन से कम वाली। देखो हमारे पास ज़ीरो की ऑलरेडी है, इससे हमारा टाइम भी बचेगा हमारा, और कैलकुलेशन का भी हमारा जो टाइम है वो बहुत बचेगा, और आगे क्वेश्चन हमें हेल्प मिलेगी करने में, ठीक है। जल्दी जल्दी हमारा एग्जाम क्या हो जाएगा, हो जाएगा, और आपको रिवाइज़ करने का भी उसमें क्वेश्चन चेक करने का टाइम मिल जाएगा आपको, ठीक है। तो बस जो वैल्यू आएगी इन तीनों को प्लस करके ऑलरेडी हम निकाल चु-, चुके हैं, बस यहाँ पुट कर देना वैल्यू को और यहाँ पे वन में से उसको माइनस कर देना, बस आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। और कमेंट करके ज़रूर बताना है आपको आंसर कि आपका आंसर क्या है, और वीडियो अच्छी लगी हो तो like it, share it and subscribe my channel. Thank you.